UP में शीतलहर का कहर देखने को मिल रहा है। Prayagraj में पारा चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। कड़ाके की ठंड और शीतलहर ने लोगों का जीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। वहीं कई ट्रेनें लेट हो रही हैं, जिसके चलते ठंड में यात्रियों की और भी परेशानी हो रही है। तो दूसरी तरफ अस्पताल में मरीजों की संख्या बढ़ी है। डॉक्टर राजीव सिंह के मुताबिक ज्यादातर मरीज कोल्ड स्ट्रोक या फिर हार्ट अटैक के कारण भर्ती हो रहे हैं। ऐसे में डॉक्टर ने लोगों से सावधानी बरतने को कहा है।
कोहरे के कारण करीबन साढ़े सात घंटे लेट है ट्रेन और मैं पीछे डेढ़ दो घंटे से मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और कोई अनाउंसमेंट वगैरह भी नहीं हो रही है। समय से क्या मतलब है कि तो अब तक तो हम लोगों को दिल्ली पहुँच जाना चाहिए था, ये टाइमिंग दिल्ली की है। अब अभी तक अभी तक तो हम यहीं खड़े हैं।
देखिए, इस ठंड में जो आ, सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो उन मरीजों का होता है जो पहले से ब्लड प्रेशर या शुगर से पीड़ित हैं या सांस के मरीज हैं, और अगर उनकी उम्र ज़्यादा है, स्पेशली बुजुर्ग लोग सबसे ज़्यादा पीड़ित होते हैं। जो एकाएक इस समय जो हॉस्पिटल में मरीजों की संख्या बढ़ी है वो दिल हार्ट अटैक के मरीज बहुत आ रहे हैं और ब्रेन स्ट्रोक के मरीज बहुत आ रहे हैं। बहुत से बुजुर्ग पता चला कि वो रात में सो रहे हैं और सुबह उठे तो उनका आधा अंग या एक तरफ का उनका बॉडी वो फालिस मारा हुआ आ रहा है, जिसे हम लोग ब्रेन स्ट्रोक कहते हैं। तो ठंडी में हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक के केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ जाते हैं। इस समय आईसीयू में अति गंभीर मरीज इन्हीं के इन्हीं बीमारियों के आ रहे हैं।